जो E.D. के तरफ से की गई है कि गोवा के जो चार आमादी पार्टी के नेता है जिन से पूछाच हुई है उनके सामने अर्विंद केजिवाल को बिठा कर कंफरंट कराये जाएगा ये अपने आप में एक बड़ी दलील आज E.D. ने कोट के सामने रखी थी और एक तरीके से रिमांड का जो पूरा ग्राउंड था वो E.D. के वकीलों ने कोट में आते ही ASV, ASV राजु की तरफ से आते ही तै कर दिया गया था कि अर्विंद केजिवाल जाच में सहुग नहीं कर रहे हैं ऐसे में कोट ने अब साथ दिन की रिमांड E.D. ने मांगी थी चार दिन की र देकर E.D. यहां से निगल भी गई है तो यह ताज़ा अपडेट है तो रावजा वेनु के PMLA कोट से अभी आया है कि ऑडर जो सुरक्षित रखा गया था उसको सुनाती हुए का कोट ने 11 साड़े 11 बजे एक अपरल तक E.D. रिमांड E.D. ने मांगी ती लेकिन सिर्फ चा आनन भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं आनन जो बात आप पहले कह रहे थे वो सही साबित हुई है कि देखे रिमांड तो मिलेगी इस मसले पर क्योंकि E.D. के पास फुक्ता सुबूत है लेकिन रिमांड जो साथ दन की मांगी थी उसे चार दन का किया गया है अब इन चार का को आपरेशन अर्वन केज़िवाल की तरफ से नहीं देखने को मिल रहा है तो क्या ये चार दिनों में इन सारे के सारे सवालों की जवाब मिल जाएंगे जो E.D. चाह रही है या खोज रही है देखिए बिलकुल रिमांड नोट भी सामने आचुका है मैं अभी उस रिमांड नोट को पड़ा था उस दस बारा पेज का वह रिमांड नोट है और उसमें यही तमाम चीज़े कही गई है साउध गूर्प का उसमें जिक्र किया गया है अर्वीन केजनिवाल की तरह से में कॉंस्परेटर है उसका जिक्र किया गया है जो विजे नायार है जो उनका गुट बॉज इसे बताया जाता है जो पूरा मैंच कर दा साउध गूर्प को और जो खेक बेक्स का पैशा कि इनी तमाम ग्राउंड पर अर्विन केजरिवाल से बाकी आरोपियों का जो है वो कनफरंट कराना है और जिस तरह से आज एडी ने जो बयान दच करें हैं गो में आम आदी पार्टी जो जुड़े नेताओं के उन से अर्विन केजरिवाल का कनफरंट कराना है जो मोबाईल होने उसका पासवर्ड जो है वो पता करना है तो मनी ट्रेल से जुड़े तमाम ऐसी चीजे हैं जो अभी एडी अर्विन केजरिवाल से जानना चाती है और जो वो पूस्ताज में सेहोग नहीं कर रहा हैं कई सवालों के जवाब नहीं दे रहा हैं अब इन चार दिनों की र आनन्द हमारे साथ बने रहीएगा देखिए वो पीछे जो लॉक अप है वो इस वक्त दिखाया जा रहा है और आनन्द बता रहे हैं कि कैसे अर्वंद केजरिवाल को उसी लॉक अप में रखा जाएगा और वहाँ पर लगातार पूछताच होने वाली है अभी बड़ी कव अपर यह है कि एक अप्रेल तक एडी कस्टडी में ही अर्वंद केजरिवाल को रखा जाएगा कोड का क्या observation है अब वो भी कुछी देर में आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले अर्वंद केजरिवाल ने बड़ा आरोप एडी पर लगाया आनन्द वो आरोप यह था कि कि एक अजया अि अब ज़ा फोशनता से क्वर यह था कि इस तो कि वो भी मुझूत थी क्या तो सुन लेते हैं बड़ा आरोप यहाँ पर सुनी ता केटरीवाल लगाती हुई क्या कह रही है कि इडी उन्हें परिशान कर रही है और जनता जवाब देने वाली है यह मामला अब सीधे तोर पर आनन देख रहे हैं इडी पर आरोप को लगा करो रहा है एक होता है कि आप अपने आपको आरोपों से दूर रखने की कोशिश कर रहे है लेकिन दूसरी तरफ इडी पर अरविंद केटरीवाल हो या फिर उनकी धर्म पतनी दोनों यह आरोप लगा रहे हैं कि वो उनको परिशान कर रहे हैं और दूसरा यह कि घोटाला आमादी पार्टी आर्विंद केटरीवाल या उनके जानने वालों ने नहीं बलकि एडी खुद कर रही है देखिए यह पहली बार अरोप जो है वो एडी पे आमादी पार्टी आर्विंद केटरीवाल ने नहीं लगाया है उन्हें नौ बार सम्मंद केगा और हर सम्मंद के साथ एक वकील नजर आ रहे हैं जरा उनका रूप करते हैं रूपिका मिरसा दीपक है और आमादी पार्टी के इडीगल से से विचड़ हुए है आप कोड के अंदर भीतर महजूद रहे आमादी पार्टी का जिक्र आता है 45 करोड रुपए गोवा चुनाव इस्तमाल किये चार और लोगों से पूछता हुए है इसको लेकर क्या कुछ कोड में हुआ है आज देखिए शुरू से एक पैटर्न सामने आ रहा है और आज अर्विन केजी वाल जी ने कोड से पर्मिशन मागी कि वो इस मामले में डिपोस करना चाहते है कि वो कभी भी किसी विटने से आएक्यूज को एक्जामिन कर सकते है उसके तहत नों ने बयान दिया और उन्होंने बताया कि चार बयान है जिनको आधार बनाके उनकी अरेस्ट करने की कोशिश की गई पहला प्यान सी अर्विन्द एक बिरोक्रेट का है जो की मनीश जोदिया जी के सेक्टरी थे और उन्हों ने बयान में सिर्फ ये कहा, आरविंज ने बयान में सिर्फ ये कहा, कि मेरे घर पर मनीश चौदिया जी ने उनको एक साइस पॉलिसी से जुड़े हुए कोई पेपर दिया तो उनका ये कहनाद कि मेरे करते हैं वो जहां पर मौझूद है उनके पास भी कुछ खबर है विक्रांत देखिए बिल्कुल रुबिगा अभी-अभी कोट का फैस्टा है तोमनाथ भार्ती यहां पर मीडिया से बात कर रहे हैं और आत्में प्लिए जून बार्ती के विदायक हैं वह भी आपर मौझूद लोगों नाजाइस केस है जिसमें कि अर्विन केजरिवाल जी को परिशान किया जाना है इतने पोपुलर सिटिंग हमारे चीफ मिनिस्टर जो जन्ता की पाही के लिए पुलिटिक्स का पे काम करते हैं इसलिए पानी, सीवर, हर आम लोगों के लिए काम किया है और इस तरह स आपने खुद को बताया कि केवल कुछ ब्यान जो की बार बार में बदले भी जा रहे हैं उनके अधार पे इडी ने उनको अरेस्ट किया है जो बिलकुल नाजाइस है लेकिन नरेज भाई कुछ तो क्योंकि आज भी कोर्ट ने रिवांट बढ़ा है कल भी को पिछली बार की प्रेस्ट किया गया है तो रिवांट दिल गया था एडी को एडी का ही कहना है कि अभी जाज चल रही है कुछ और लोगों के बयान लिए जा रहे हैं कहीं भी उनके ओपर allegation नहीं लगाया गया को को सग्यान ले कि जब उनके कोई ऐसा क्यों का रिवांट दिया जा रहा है क्यों के ऊपर आरेस्ट किया घ्या था क। यहाँ पर क्यूंकि आम आधमी पार्टी के विधायक भी थी है नरेश और पेषे से वकील यहां पर हमें बता रहे थे सोमनाथ भारती भी इस समय मीडिया से बात कर रहे हैं तमाम आदमी पार्टी के आज पूरी दिल्ली सरकार की कैबिनेट आज कोर्ट में मुझूद थी जिस समय अर्विंद केजरिवाल को पेश किया गया था सभी मंत्री यहां पर मुझूद थे इ एक तारिक को दोबहर साड़े ग्याना वजे उन्हें पेश करना पड़ेगा दोबारा से सी एम को और उसके बाद यह जाज एंसी यह भी बताएगी कि अभी तक कि जाज में क्या-क्या उसे चीजे मिली हैं क्योंकि यह देखना चाहिए कि रिमांट जो है को किसी भी केस में एफेट दर्ज होने के बाद एक समान्य प्रिक्रिया है और जाज एंसी को आम तोर पर कोर्ट रिमांट दे देती है सिर्फ इतना देखती है कि जो बेसिक इंक्रिडेंट हैं रिमांट के वो उसमें मौजूद हो और इस मामले में एडी ने जो बाते अभी तक बताई है उस को देखते वें कोट ने अब एक तारीक तक के लिए रिमांट पर भेज दिया एक तारीक को जब सीम को पेश किया जाएगा अर्विन केल्रिवाल को उस समय इडी बताएगी कि उसमें अभी तक के अपने पुलिस रिमांट के दोरान क्या-क्या चीजे चार्ज में पाई है सोमनो जी आज पीम को रिमांट बढ़ा दिया गया एक तारीक के लिए और ईडी की दलीले सुझने के बाद बहुत दिरुहाग के पूर्ण है जो हो रहा है एक सेटिंग चीजे के को खिलाफ आपने इस प्रकार से चार दिन और एमान बढ़ी है हमकी लेकिन जो सबसे बचलित करने वाली बात थी जो माने मुखमंत्री ने अपने बक्तव्यों के माध्यम से ये बताने का पूरा कोट को परत्त किया कि कोई केस नहीं है एडी के पास एक धिले का सबूत नहीं है ये पोलिटिकल कॉंस्परेसी है 2024 के चुनाब को एक दिसा देने का प्रत्त है लेकिन आज पूरा देश पूरी दिल्ली देख रही है कि जिसने उनके जननायक को जेल में डाला है जिसने सिक्षा, स्वास्त, बिजली, पानी का परबंद के जनता आज क्योंकि आप पूरा दिन कोर्ट में थे आप नहीं दिल्ली सीट की अपनी कोंसिट्वेंसी है वहां ते प्रत्याशी भी है पूरा दिन तो इस के सिलसले में आप कोर्ट में बिताना पड़ रहा है प्रचार वगरा ठीक चल रहा है देखिए जनता खुर परचार कर रह तो जनता कह रहे हैं सोमना चिंता ना करो हम आपके साथ हैं हर वेक्ति आज परचार कर रहा है हर वेक्ति कर रहा है जाडू को सदन में लेकि आओ तबी दिल्ली बचेगी तबी देश बचेगा सोमना पार्टी क्योंकि आम आदमी पार्टी के कई विधायक वकील है अपनी एक जूप्ता दिखाने के लिए अपने नेता के साथ मुक्यमंत्री के साथ यहां पर प्येश होते हैं हेरिंग के दोरान और आज इसलिए भी खासता क्योंकि पूरी कैबिनेट आज दिल्ली सरक के दोनों बच्चे भी यहां पर मुझूद थे है आनन्द मेरे सयोगी जहां पर अर्विन केज्रिवाल पहुँच चुके हैं और वहीं पर उनको एक अप्रेल तक अब लोक अप में रहना होगा जो बात विकरांद कह रहते हैं अभी कि अब एक तारीक को बात कह रहा हैं कि अब एक अप्रेल को आपको ये पेश करना होगा कि आपने अब तक पाया क्या आनन मैं सवाल का जवाल आप से लूँ से पहले भारतिये जनता पार्टी के मन्जिंदर सिंग सिर्सा इस पूरे मस्टे पर बयान दे रहे हैं सुनने ते एक बात कोड ने आज अर्विंद केजरिवाल जी की चार दिन की एडी की हरासत को बढ़ा दिया अर्विंद केजरिवाल जी कहते दे कोई सबूत ही नहीं कुछ है ही नहीं आज जब पुकता सबूत एडी कोड के सामने रखे गए तो एडी कोड को मजबूरन अर्विंद केजरिवा बार लापते आ रहे हैं कि देखिए जी इसमें तो गुटाला हुआ ही नीजी अगर गुटाला हुआ हुआ नीजी तो मुझे रैस्ट कैसे किया और अर्विंत के डिवाल जी कह रहे हैं कि चार जगा मेरा नाम हाया है बताईए शराव गुटाले की अक्यूस्ट अर्विंद केजरिवाल जी का चार बार नाम ले रहें चार बार और अर्विंद केजरिवाल जी इसको बहुत कम बताते हैं और एक बात आओ जाए ससनी केज को असा हुआ अर्विंद केजरिवाल जी अपने मुबाइल नहीं देना जिन से आप पैसे लिया करते थे कभी मुंगुंटा के नाम से तो कभी किसी से वो सारे राज आपके चुपे हैं एक बात परश्ट है अर्विंद के जिवाल फ्रश्ट है इसलिए आज तो मंजिंदर सिंग सिरसा को इस वक्त आप सुन रहे थे यह कह रहे थे कि आपने और अर सौब आल फोन का वो देने से कारों उसे जो सवालों के जवाब पूछे जा रहरे हैं उनका गोलमोल जवाब दे रहा है और इसलिए हमें की कस्टी चाहिए चार लोगों से हमने जो सवाल जवाब किये हैं उसमें आमना सामना करवाना उन चार लोगों से जो गोवा में हैं आम आदनी पार्टी के कारेकर था आनन्द आप अपनी बात कंप्रीट कर लीजे जो सवाल इससे पहले मैंने पूछा था देखिए अभी चार दिन में देखना होगा कि ED और क्या-क्या चीजे जो है वो अर्विन केजरिवाल से पूस्ताज में हसिल कर पाती है मनी ट्रेल को लेके या जो जिन लोगों से कंफंट कराना है वो किस तरह के बयान देते हैं और उस बयानों में क्या अर्विन केजरिवाल की मुश्किलें आगे बढ़ेंगी और यह अब रूबिका एक तारिक को अर्विन केजरिवाल को फिर से राउजबनी कोट में साड़े 11 तो क्या फर्दर रिमांड की मांग एडी करेगी या फिर यह एडी कहेगी कि हमारी जांच अभी पूरी हो गई और अभी ने अर्विन केजरिवाल को नियाई खिरासत में तिहार जेल आप भेज सकते हैं जैसा कि हमने केक अभीतों को देखा दो बार उनकी एडी ने रिमां करेंग ली थी कि अर्विन केजरिवाल अगर नहाई खिरासत में एडी कश्टडी खताम होने के बाद आते हैं अगर उन्हें रात नहीं मिलती है गिरप्तारी से तो उन्हें किस सेल में रखा जाएगा क्योंकि दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं काफी खत्रा उनके पहले हमले लेकिन अभी चार दिन काफी महटपुर है इन चार दिन में जाहिर तोर पर जाह जिए वह ज्यादा ज्यादा मनी ट्रेल को लेके या ज्यादा ज्यादा सवाल जो है अर्विन के ज्रिवाल से करेंगी मेरे क्या रहे हैं उन्हें कुछ नजर आया है मानव आप कहां पर पार्टी की वकीलों की फौज है तो एडी की तरफ से भी कुछ वकील या पर पहुंचे हुए हैं उनसे बात करने कोशच करेंगे लेकिन दो से तीन चीज़े आपर बहुत बड़ी हुई है कोड में एक तो इलेक्ट्रोनिक डिवाइस को लेकर जो कुछ एडी की तरफ से कह अगया है कि अर्विंद के जीवाल अपनी ऑपको देंगे और इसके लाबा एक जांच में सायोग करने की बात है ग्रफतारी हुई थी उस रात भी अर्विंद के जीवाल गरतारी के समय भी एडी की तरफ आए ता कि उन्होंने जाच में सहयोग नहीं किया, पूछताच में सहयोग नहीं किया, ग्रफतार किया जा रहा है और उसके बाद आज जब ASV, ASV राजु जब कोड पहुँचे तो पहली दलील उनकी तरफ से यही आई काईदा सुन भी रहे थे, नोट भी कर रहे थे, विकरांत आज कोड ने एट तारीक तक रिमांट पर तो भेज दिया है, कोई observation है, जो उनकी तरफ से आया है, पहला सवाल, और दूसरा ये भी, कि अरवन केजरी बाल आते हैं, वो अपनी तरफ से बाते रखते हैं, और कोड को ये कहना पड़ता है, कि आपने ये बाते लिखित में क्यों नहीं दी? कि एसी राजू का खतम हुआ, उस समय हम कोर्ट रूम में ही मोजूद थे, सीम के साथ, सीम को ले करके, एडी के अधिकारी खड़े वे थे, सीम ने कोर्ट में कहा, कि एडी मैं कोर्ट से कुछ बोलना चाहता हूँ, कोर्ट ने उन्हें शुरुआत में परमिशन दी, और वे लेकिन सीम ने कहा कि प्लीज मुझे बोलने दीजे, प्लीज राजू साब मुझे बोलने दीजे और इसी तरीके से उन्होंने करके कोट को भी संबोधित किया, पॉट ने अहला कि यह जरूर कहा कि आप लिखित में अपना बयान दे जिजे, मैं उसे नोट पन ले कुछ कह रहे हैं सुन लेते हैं क्या कह रहे हैं चार स्टेटमेंट ऐसे हैं जिन में अर्विंद के जीवाल जी के नाम का जिक्र है और उन्हें कहा कि मैं ये चारो स्टेटमेंट के विशे में आपके सामने बात रखना चाहता हूं पहला स्टेटमेंट मनीश शोद्या जी के तब के सेकेटरी सी अर्विंद के विशे में था उन्होंने कहा मेरा नाम चार जगें आ रहा है सबसे पहले हैं सी अर्विंद सी ऐर्विंद मनीश शिशोदिय के सेकेर्टी थै उन्हों पremale भिए गर में मेरी मौजूदगी में मनीश शिशोदिय जी से उनके कुछ ऐक्साइज के डॉकुमेंट्स हेंड़ोवर कि यानि कि सी अर्विंद को मनीश शिशोदिय जी ने CM साग के घर पे कुछ excise के documents handover किये उन्होंने यह नहीं कहा कि कुछ पैसे दिये ऐसा कोई आरोप नहीं है Madam मेरे घर पे धेरो विधायक मंत्री और अधिकारी आते हैं उनके सेकेटरी आते हैं वह आपस में खुसर खुसर करते रहते हैं और कई कागज एक दूसरे से exchange करते हैं मुझे क्या पता कौन किसको क्या दे रहा है क्या ये बयान एक मौझूदा मुख्यमंत्री को गिरफ्तार करने के लिए काफी है उन्होंने कोड के सामने अपना ये सवाल रखा उसके बाद उन्होंने दूसरे गवा के उपर आये जिनका नाम है मुगुंटा श्रीनिवास रेड़ी जिनको MSR भी कहते हैं जो जगन रेड़ी की पार्टी के सांसद थे MSR एक दिन 16 मार्च 2021 को साड़े चार बजे उनके दफ्तर में आए इससे पहले उन्होंने दस दिन पहले अर्विन के जीवाल जी को चिटी लिखी कि मैं एक सांसद हूं मुख्यमंत्री से मिलना चाहता हूं अर्विन जी कह रहे हैं मेरे ऑफिस में उन्हें तो आप सौरब भार्दवाज को सुन रहे थे कि आज जो बाते अर्विन के जीवाल की तरफ से कोट में रखी गई थी जद साहिबा के सामने वो कौन सी बाते थी और उन्हें का जो बयान है क्या इन बयानों के आदार पर अर्विन के जीवाल को गिरफतार किया जा सकता है आनन्द आज ये सीधा सवाल जो है वो ED से पूछ लिया गया देखिए रुबीका रिमांड नोट भी इस बख्त में पढ़ रहा हूँ रिमांड नोट में चारपां चीज़ें इंपोर्टेंट की गई है सबसे पहला उसमें लिखा गया है कि रोल आप सीरी अर्वीन केजरिवाल इन दा फॉर्मूलेशन एन इंप्लिमेंटेशन आप एकसाइस पॉलेशी उसके बाद नीचे लिखा हुआ है रोल आप दा पॉलेशी फॉर्मूलेशन उसके बारे में भी जिक्र किया गया है इसके लावा तीसरे पॉलेशन नीचे एक और चीज लिखी हुए इसमें रोल इन दा यूटिलाइशन आप प्रोसीड आप क्राइम उसके बारे में भी लिखा हुआ तो यह तमाम चीजों को ग्राउन बनाया गया है इडी ने रिमांड लेने का और इसी ब्याप पे जो है वो चार दिन की रिमांड जो है अर्विन केजरिवाल की इडी को मिली है इसमें रूबी का एक और चीज में आपको बदा दूँ इसमें एक और चीज लिखी हुई है रोल आप दा कनेक्शन आप ऑफिस आप मनी लॉंडरिंग ऑफेंस आप मनी लॉंडरिंग इडा आप एस पर सेक्शन सेवन्टी ए अप पीमले दो वजार बाइस तो इन तमाम चीजों का यहां पे जिक्र किया गया है और यह रिमांड नोट के अधार पर हम अगर इसको मैं उनसे बात करूंगा आमादी पार्टी के लीगल सेल के हैड है और कुछ सवाल कोड में उठाए गया है एडी की तरफ से कि एक आम व्यक्ति जो आमादी पार्टी के प्रमुक है उनकी वकीलों की फौज है तो यह सवाल हम उनसे जरूर पूचेंगे लेकिन अभी मीडिय कि अर्विंद के जिवाल कोड में बड़ा खुलासा करेंगे तो मुझे लगता है वो खुलासा शाहिद यही था कि अर्विंद के जिवाल जब अपना पक्ष रखेंगे तो एक तरीके से एडी पर जो आरोप अभी तक बाहर हम राजनितिक माहौल में सुनते हैं लेकिन कि अर्विंद के जिवाल एडी की कस्टिडी में रहने वाले हैं एडी हेड़कोर्टर में जो लोक अप है वही पर रहने वाले हैं और एडी को एक तारीक को अब तक उसने क्या कुछ इकत्था किया है लिकर स्कैम को लेकर वो सामने रखना होगा कोड के